Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं शांतनु आपका reasoning मेंटोर फिर से आ गया हूं एक और अमेजिंग सेशन के साथ, सीयूईटी का एक और इंपॉर्टेंट सेक्शन reasoning का, जिसे हम कहेंगे analogy. और analogy के मेरे दो सेशंस आप डेफिनेटली देखे होंगे और आपने उससे काफी कुछ सीखा होगा। आज हम डिस्कस करेंगे analogy में General Knowledge वाले क्वेश्चन। भाई आज आपके दिमाग का कंप्लीटली टेस्ट होने वाला है। आज आपके दिमाग में कितना कुछ चल रहा है, किस तरीके से आप दिमाग चलाते हो, कितना General Knowledge आपको जानकारी है, उसके बारे में बहुत ही अच्छे से बात करेंगे। तो भाई ये वाला जो सेगमेंट है इसमें कोई दिमाग नहीं लगता। इसमें आपने अगर चीजें पढ़ी हैं तो आप बहुत अच्छे से बनाओगे, नहीं पढ़ी हैं तो थोड़ा परेशानियां हो सकती है। जरा देखते हैं आज क्या आपके सामने ये क्विज General Knowledge की वो आप पकड़ पाते हैं क्या। Let's see, start करें। लेकिन उसके पहले अगर मुझे आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो जाइए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज सेशन को लाइक कर दो, जितना ज्यादा हो सके शेयर करो, क्योंकि आपके सिलेक्शन के लिए हमने जी जान लगा दी है। आपसे सिर्फ एक ही चीज मांगेंगे, क्या वो जल्दी से लाइक वाली बटन दबा दो, क्योंकि आपको Magnet Brains सारी के सारी जो एजुकेशन देता है वो कंप्लीटली फ्री देता है। हम आपसे कोई चार्ज नहीं करते, तो इतना तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप वो लाइक वाली बटन जरूर दबाएंगे। तो दबाइए लाइक वाली बटन, क्योंकि अभी तो शुरुआत है भाई। अभी तो सीयूईटी में reasoning के बहुत सारे टॉपिक हैं जो मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाऊंगा, तो मजा आने वाला है। तो प्रॉपर बने रहिए। अगर आपके लाइक अच्छे मिले तो मैं उतने कॉन्फिडेंस से आऊंगा, ध्यान रखना। तो प्लीज लाइक करते चलें, शेयर करते चलें। चलो आओ शुरू करते हैं आज की कहानी के लिए। तो भाई आज की कहानी में कुछ करना नहीं, देखिए और दिमाग लगाइए। भाई अगर रिवर का रिलेशन अगर स्ट्रीम से है, रिवर का रिलेशन स्ट्रीम से है, तो विंड का किससे है भैया? विंड का रिलेशन किससे है? अगर नदी का रिलेशन कह सकते हैं स्ट्रीम यानी धारा से है, बहने से है, तो विंड का रिलेशन भी किससे होगा? मेरे ख्याल से मुझे नहीं लगता है भाई, मुझे नहीं लगता है किसी को दिक्कत होगी। अच्छा मैं आज जितने क्वेश्चन कराऊंगा आप अपने मन से देखना कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं। मान लो अगर मैंने आज ट्वेंटी क्वेश्चन कराए तो ट्वेंटी में अगर आपके मान लो दस क्वेश्चन सही हो तो आप अपने कमेंट्स में जाके लिखिएगा कि टेन आउट ऑफ ट्वेंटी, मतलब एक बार में आपने ऐसा कर लिया। अगर आपके पंद्रह सही हुए तो आप फिफ्टीन आउट ऑफ ट्वेंटी, मतलब जितने भी क्वेश्चन होंगे उसमें आपके कितने स्कोर आते हैं मुझे कमेंट में करिएगा, मैं देखूंगा, देखता हूं कितनों के क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा सही होते हैं, ठीक है ना। क्योंकि आपने पढ़ा तो है नहीं, ये तो General Knowledge है, इसमें पढ़ना भी कुछ नहीं है, तो आपको इसको जल्दी से जाके सॉल्व करना है और बताना है, ठीक है। तो मैं इंतजार करूंगा आपके कॉमेंट का। अगर भाई रिवर का रिलेशन स्ट्रीम से है तो विंड का भाई जिस तरह से जो प्रॉपर्टी रिवर की बहने के साथ है, सेम वही प्रॉपर्टी किसकी, उसकी हवा की भी बहने के साथ होगी, यानी ब्लो होगी, ठीक है। हवा का भी क्या होगा भाई, ब्लो से रिलेशन दिखाई देगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, सी इसका आंसर हो जाएगा। भाई हवा जो है वो पॉइंट, यानी इसका तो कोई रिलेशन दिख नहीं रहा। स्टॉर्म, आंधी, ये हवा तो बिल्कुल इसका कह सकते हैं कि ये नेचर नहीं है कि आप आंधी में ही मिलेगी आपको हवा। एयर तो उसका कह सकते हैं सिनोनिम्स भी दे दिया गया यहाँ पे। तो blow is the right answer. इसका जो प्रॉपर्टी है, इसका जो नेचर है वो क्या होता है, ब्लो, हवा बहती है, ठीक है ना। परफेक्ट, लॉजिक्स पे आना है, इस पे पूरी reasoning दिमाग लगाएंगे आपको इसमें। चलो भाई, अगर इंडिया का रिलेशन रूपी से है तो इंडोनेशिया का किससे भाई, इंडोनेशिया का रिलेशन किससे है? अगर इंडिया का रिलेशन रूपी से है तो इंडोनेशिया का रिलेशन किससे है? दिमाग लगाओ जरा, सोचो। अब यहां पे आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पे इंडिया और रूपी की बात हो रही, मतलब कंट्री और करेंसी की बात हो रही कि भारत की करेंसी अगर रूपी है तो इंडिया इंडोनेशिया की क्या होगी। अब थोड़ा अगर आपको जानकारी है तो बहुत ही आसानी से आंसर निकालोगे। तो भाई इंडोनेशिया का रिलेशन किससे होगा? यूरो, रुपया, इसको रुपया बोलेंगे, येन या फिर डॉलर। देखते हैं कितनों का सही होता है यहाँ पे आंसर। यहां पर मुझे दिखता दिखाई दे रहा है कि आप आंसर सही कर भी सकते हैं और गलत होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा दिख रहे हैं। तो बता दूं भाई, अगर इंडिया का रिलेशन रुपया से है तो देखते हैं क्या इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर होगा, तो इंडोनेशिया का रिलेशन किससे होगा? यूरो से नहीं। इंडिया का रिलेशन डॉलर से होगा? बिल्कुल नहीं। अब क्या आंसर हो सकता है, येन या फिर रुपया? तो आप कहेंगे सर इसका आंसर होगा येन। नहीं नहीं, गलत है, इसका आंसर हो जाएगा रुपया। भाई इंडोनेशियन रुपया कहते हैं उसको, जो हमारे यहाँ रुपया बोला जाता है उसको हम रूपी कहते हैं, वहां पे भी ऑलमोस्ट वही चीज है, उसको रुपया कहते हैं, ठीक है। तो इंडोनेशिया की करेंसी रुपया, एक बार कभी मौका मिले ना तो इंडोनेशिया जरूर जाना, क्योंकि हमारे पैसे की वैल्यू वहां पे बहुत ज्यादा है, ठीक है। हमारा एक रुपया वहां के बहुत ज्यादा माना जाता है, लगभग 200 समथिंग रुपीस के बराबर होता है। तो आप जाके इंडोनेशिया घूम के आ सकते हो भाई, बहुत लोग जाते हैं, आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। तो इंडिया का रिलेशन किससे हो जाएगा? रुपया से हो जाएगा, इंडोनेशिया का, सॉरी। तो आप बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट। अरे भाई ये क्या है? महाराष्ट्र जो है उसका रिलेशन इंडिया से है, ये तो काफी ठीक ठाक लगा। टेक्सास, टेक्सास या टेक्सास का रिलेशन किससे भाई? अगर महाराष्ट्र इंडिया में पड़ता है या महाराष्ट्र इंडिया की ही कोई ना कोई स्टेट की बात कर रहा, तो टेक्सास जो है वो किस देश का, किस कंट्री का कोई एक स्टेट होगा या कोई एक जगह होगी या एक शहर होगा, जो भी। तो आप कहोगे sir Brazil, Mexico, USA, Canada, ये तो चल रहा है कौन बनेगा करोड़पति है कि महाराष्ट्र अगर इंडिया से रिलेट करता है तो टेक्सास का रिलेशन किससे है? ब्राजील, मैक्सिको, यूएसए और लास्ट में है कनाडा। तो आपका जवाब क्या है भाई? एक ही मौका मिलेगा आपको आंसर देने का, एक से ज्यादा मौका नहीं मिलने वाला। तो बिल्कुल चलो इस सरप्राइज को बिल्कुल थोड़ा सा अनबॉक्स करते हैं और इसका आंसर बताते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा भाई? इंडिया महाराष्ट्र से रिलेट करता है। सिमिलरली टेक्सास की बात करें तो वो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से रिलेट करता है, यूएसए से रिलेट करता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? यूएसए। I wish आपने इसका आंसर सही दिया होगा और आप कुछ पैसे जीत गया। कौन बनेगा करोड़पति खेल रहे हैं यहाँ पे हम लोग। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सोच के रिप्लाई करना भाई, देखना यह है कमेंट में किसका किसके आंसर पूरे आते हैं वो भी देखने वाली बात है भाई। एक चीज तो मान लेना, तुक्का नहीं लगाना कि गलत होने के बाद भी अपने नंबर बढ़ा के दे दिए, एकदम ईमानदारी से कमेंट मुझे रिप्लाई करना।
अगर भाई सितार का रिलेशन गिटार से है, अच्छा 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 अच्छा, सितार का, सितार समझ रहे हो क्या होता है, उसका रिलेशन गिटार से है, सितार को थोड़ा अपडेट करके गिटार बना दिया। तो भाई ऐसे तनपुरा, ये भी एक इंस्ट्रूमेंट है म्यूजिकल। तनपुरा कभी किसी ने देखा है भाई? आज की पीढ़ी के लोग हो आप, तनपुरा देखा कि नहीं? अब आप तो आप आज कह सकते हैं कि आ, गिटार एंड ब्ला ब्ला बहुत सारी चीज़ों के आप एडिक्टेड हो चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें आप नए में देख रहे हैं, अपडेटेड वर्जन देख रहे हैं। लेकिन ये जो हमारी पुरानी परंपराएं रही हैं ना, उन परंपराओं का एक बहुत ही अच्छा सा इंस्ट्रूमेंट है तनपुरा, जो आज अब ये तो एक तरह से कहा जाए कि इसी के जैसा है, सितार जो है वो गिटार के ही जैसा है। सिमिलरली तनपुरा भाई ट्रम्पेट तो नहीं हो सकता। ट्रम्पेट पता ना आपको, वो जो बजाते हैं ना उसको, आ, उसको पता नहीं क्या बोलते हैं हिंदी एग्जैक्टली, ट्रम्पेट जिसको बजाते हैं यहाँ पे मुंह पे लगा के, ट्रम्पेट वो हो जाएगा। मृदंगा, मृदंग तो बिल्कुल नहीं हो सकता भाई। इसके अलावा हारमोनियम से तो दूर दूर तक रिश्ता नहीं, तो इसका आंसर क्या आएगा? वायलिन। बिल्कुल, तनपुरा ही एक वर्जन है किसका? वायलिन का। देखो ध्यान रखना कि तनपुरा को जैसे हम बजाते हैं, सिमिलरली वायलिन को भी उसी तरह से प्ले करते हैं, ठीक है। ऐसे ही तनपुरा होता है। तनपुरा एक बड़ा वीणा जो होता है, वीणा उसी के जैसे है, उसको हम बजाएंगे वहां पे। सिमिलरली ऐसे ही क्या करते हैं कि इसको वायलिन को भी प्ले करते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? वायलिन, क्योंकि इसी फैमिली से बिलोंग करता हुआ ये सितार गिटार वाली फैमिली से है, तो तनपुरा जो है वो वायलिन की फैमिली से है। ये चीज हम ऐसे कह सकते हैं, इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अरे भाई ये तो मुझे लगता नहीं किसी को दिक्कत जाने वाला भाई, ठीक है। ये अगर पूछा गया हार्ट बीट का रिलेशन अगर इससे है तो टेम्परेचर की बात करेगी। अब मुझे नहीं लगता कि इस तरह से जो स्कोप है, ठीक है, इसके बारे में किसी को ऐसा पता ना हो कि इससे हार्ट बीट वगैरह नापते हैं। आप तो डॉक्टर लगा के घूमते ही रहते हैं। तो टेम्परेचर को नापने के लिए हमें किस इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, किस इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है, तो आप में से कोई ही शायद ऐसा बच्चा हो जिसको पता ना हो कि इसका आंसर क्या होने वाला भाई, थर्मामीटर, ठीक है, थर्मोमीटर इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। ये तो सबका सही होने वाला है, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। अगर नेक्स्ट की बात करें, हाउस का रिलेशन अगर रूम से है, हाउस का रिलेशन अगर रूम से है तो वर्ल्ड का किससे होगा? जरा पकड़ो इस क्वेश्चन को, टाइम लगाओ इसमें, दिमाग लगाओ, टाइम लो थोड़ा सा, आप ले सकते हैं 20 सेकेंड्स, 30 सेकेंड्स, लेकिन मुझे इसका आंसर आपसे बिल्कुल सही सही चाहिए कि घर के अंदर अगर रूम है तो वर्ल्ड के अंदर ऑब्वियस सी बात है नेशंस है ना, तो इसका आंसर क्या आएगा? राष्ट्र इसका आंसर आ जाएगा। Very good, doing amazing job guys. तो इसका आंसर आ जाएगा क्या? नेशन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, हाँ यहां पे लगा पेट्रोल सिक्योरिटी इंश्योरेंस, इसका आंसर क्या आएगा? जरा मैं मैं बैठा हूं भाई, मैं बिल्कुल यहां पर बैठा हूं।
ठीक है, मैं बिल्कुल यहां पर बैठा हूं और समझना इसका आंसर क्या होगा। पेट्रोल सिक्योर, अच्छा पेट्रोल वो वाला पेट्रोल नहीं है जो आप डीजल पेट्रोल की बात करते हैं। यहां पेट्रोलिंग मतलब समझ रहे हैं, जो लोग रात में पुलिस पेट्रोलिंग करती, गश्त लगाना कहते हैं, ठीक है। और ये गश्त लगाना, पेट्रोलिंग जो होती है वो हमारी सिक्योरिटी को लिए होती है, सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए होती है। तो इंश्योरेंस किस चीज़ के लिए होता है भाई? इंश्योरेंस का रिलेशन किससे होगा? पॉलिसी, मनी, सेविंग्स और रिस्क। तो भाई इंश्योरेंस से तो पॉलिसीज मिलती है ना भाई, अगर पेट्रोलिंग से सिक्योरिटी मिलती है तो इंश्योरेंस से तो पॉलिसीज ही मिलती है ना, पॉलिसीज हम लेके चलते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा? पॉलिसी। ध्यान रखना, मनी मत लगा देना, सेविंग्स मत कर देना भाई, सेविंग्स नहीं कह देंगे यहाँ पे, ठीक है ना, रिस्क भी मत कह देना, ठीक है। चलिए इसका आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन मुझे बड़ा प्यारा लग रहा है। यस्टरडे का रिलेशन अगर टुमारो से है, सिमिलरली मार्च का, टेक योर टाइम, आराम से टाइम लीजिए, मुझे इसका आंसर रिप्लाई कीजिए। अगर यस्टरडे का रिलेशन टुमारो से है तो मार्च का रिलेशन किससे? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा। Let's see. Yesterday मतलब बीता हुआ कल होता है भाई, और टुमारो मतलब आने वाला कल होता है। अगर इनको रिलेट करोगे तो कैसे करोगे? मार्च को अगर देखा जाए, चलो मैं बताता हूं इसका आंसर, I wish आपने निकाला होगा। देखो यस्टरडे, ये देखो यस्टरडे को वाई लिख रहा हूं और टुमारो को टी लिख रहा हूं, ठीक है, टुमारो टी ओ एम लिख दे रहा हूं, ठीक है। और इसके बाद मैं इसको रिलेट करूंगा किससे? आज से, ठीक है। इसको टुडे से करता हूं, टुडे से करता हूं, ये टुडे। तो भाई टुडे से अगर माइनस वन पे मिल रहा है यस्टरडे तो प्लस वन पे मिल रहा है टुमारो, ठीक है। तो सिमिलरली मार्च वाले को रिलेट करो, मार्च को लिखो यस्टरडे की जगह पे, देखो ये मार्च आ गया, तो ये मार्च है और नो डाउट यहाँ पे क्या आने वाला जो होगा वो हमारा आंसर होगा। तो इसको अभी से रिलेट करो, तो मार्च के बाद क्या आता है? अप्रैल आता है। तो अप्रैल से एक पहले जाओगे तो मार्च आएगा, तो अप्रैल से एक बाद में जाओगे तो क्या आएगा भाई? मई आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर इसी पैटर्न के थ्रू जाए तो मई हो जाएगा। May is the right answer, perfectly May is the right answer. चलो भाई आगे बढ़ लें इसमें जरा सा, नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ ये क्या है भाई, ये क्या है कि अगर मेनू का रिलेशन यहाँ पे फूड से है, मेन्यू का रिलेशन अगर फूड से है तो कैटलॉग का रिलेशन किससे भाई? ये तो आपके लिए ही क्वेश्चन बना है, ये तो आपके लिए ही क्वेश्चन बना कि मेन्यू का रिलेशन अगर फूड से होता है तो ऐसे ही कैटलॉग का रिलेशन किससे भैया, कैटलॉग का किससे है? जल्दी से देखो इसका आंसर रिप्लाई करो, मुझे इसका आंसर आपसे सही चाहिए भाई। और दूसरी चीज, कॉपी में कहीं आंसर्स लिखते चलो, फिर उसके बाद टोटल में से आप अपना कमेंट करके मुझे आंसर बताओगे और मैं देखना चाहूंगा कि आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पे प्रॉपर तरीके से सही हो रहे हैं। एनीवेज, अगर मेन्यू का रिलेशन फूड से है तो कैटलॉग का रिलेशन डायरेक्टली आप कह सकते हैं न्यूज़पेपर से तो हो नहीं सकता यार, कैटलॉग न्यूज़पेपर का नहीं होता, ऑब्वियस सी बात है। लाइब्रेरी और रैक तो कोई कहीं से दिख ही नहीं रहे हैं आसपास इसके। कैटलॉग का रिलेशन किससे हो जाएगा? बिल्कुल बुक्स से हो जाएगा।
ठीक है भाई, ऑब्वियस सी बात है, मेन्यू जो है वो फूड को, मेन्यू में फूड ही रहता है, तो कैटलॉग किसमें रहती है, बुक में ही रहती है ना यहाँ पे। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, option number B, book is the right answer. चलिए एक और क्वेश्चन की तरफ देखते हैं भाई। स्कल्पचर, स्कल्पचर का रिलेशन अगर सीसल से है तो ऑथर का रिलेशन किससे होगा भाई, जल्दी बताओ। यहां पर स्कल्पचर का रिलेशन अगर सीसल से है तो ऑथर का रिलेशन किससे हो जाएगा? बहुत ही अच्छा रिलेट करने का क्वेश्चन है भाई। स्कल्पचर, स्कल्पचर मतलब क्या होगा, मूर्ति, ठीक है, जो मूर्तियां होती हैं वो कह सकते हैं स्कल्पचर में आती हैं, तो उनका सीसल मतलब क्या होता है, छैनी, हथौड़ा, वो क्या बोलते हैं जिससे ऐसे ऐसे उसको शेप में लाते हैं, छैनी बोलते हैं ना उसको। तो भाई अगर स्कल्पचर का रिलेशन छैनी से है तो ऑथर का रिलेशन किससे होगा? स्कल्पचर छैनी से होता है, कोई भी स्कल्पचर यानी मूर्ति का निर्माण छैनी से होता है, तो ऑथर का निर्माण पेन से ही तो होगा भाई। पेन ही तो एक लेखक की कह सकते हैं सबसे बड़ा हथियार होता है, सबसे बड़ा कह सकते हैं कि उसका जो भी है वो पेन ही तो है, ठीक है। तो इस तरह से याद रखिएगा, इसका आंसर क्या आएगा, पेन। यहाँ पर टेबल, बुक, पेपर तो कहीं दूर दूर तक रिलेशन नहीं दिख रहा भाई। ऑथर का तुम टेबल बना दे रहे हो, बुक बना दे रहे हो ना, ऑथर की कहानी जो होती है वो क्या होती है, जैसे कहते हैं ना कि बड़े बड़े राजा महाराजाओं की जो शोभा थी उनकी तलवार थी, तो ऐसे बड़े बड़े लेखकों की जो शोभा थी वो क्या थी, उनकी पेन थी। तो ये बड़ी अच्छी बात है, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर लास्ट डी वाला, और आपने बिल्कुल सही किया होगा। नेक्स्ट अजरा उड़ाओ इस क्वेश्चन को, देखो उड़ाओ इस क्वेश्चन को। सीजर्स का रिलेशन अगर क्लॉथ से भाई, अगर सीजर्स का यानी कैंची का, कैंचियों का रिलेशन अगर यहाँ पे कैंची का रिलेशन किससे, क्लॉथ से, कपड़े से है, तो knife, stone, stone grinder, axe, wood, gun, hunt. लो भाई उड़ाओ उड़ाओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जल्दी से मुझे बता दो, देखते ही बनना चाहिए इसका आंसर भाई। अगर सीजर्स का जो कह सकते हैं कि यहाँ पे प्रॉपर्टी है कपड़े को काटना, तो ऐसे ही यहाँ पे कुल्हाड़ी का क्या होगा, उसका भी तो लकड़ी काटना ही होना है ना, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बाकी तो कहीं दूर दूर से, यहाँ पे कई बच्चे देखो जाएंगे गन और हंट पे चले जाएंगे भाई, गलत है। शिकार यहाँ पे बंदूक का याद रखना ये कोई रिलेशन नहीं होगा, बंदूक का रिलेशन शिकार के लिए डिफेंस कह सकते हैं, यहाँ पे एक सही वर्ड होगा, शिकार नहीं। और एक्स वुड भाई लकड़ी को तो काटने का काम ही किसका होता है, कुल्हाड़ी का, ठीक है ना। तो बिल्कुल आंसर आएगा option number C. I wish अभी तक सारे क्वेश्चन सही जा रहे हैं आपके, I wish सारे क्वेश्चन सही जा रहे हैं। देखना मुझे ये है कि जोर कितना है आपके अंदर और किस तरह से आप ये सारे के सारे आंसर्स दे पाते हैं और आपका स्कोर कितना। मैं बहुत एक्साइटेड हूं आपका स्कोर देखने के लिए, तो आई हम्बल रिक्वेस्ट कमेंट में ना सही वाला स्कोर करना, ऐसे कुछ भी मत कर देना, सही वाला करोगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट आ जाओ, अगला क्वेश्चन देखो क्या है भाई। जनवरी का रिलेशन अगर नवंबर से है तो संडे का। उड़ाओ बेटा इस क्वेश्चन को भाई, अब ये मत करना, खैर चलो मैं चाहूंगा कि आप इसको देखो, वीडियो को पॉज करो या जल्दी से इसका आंसर आप अपने कॉपी में नोट करो और सुन लो, मेरे बताने के बाद आंसर चेंज मत कर देना, नहीं बहुत पिटाई होनी। अगर जनवरी का रिलेशन नवंबर से है तो संडे का किससे?
संडे का किससे रिलेशन है? संडे का किससे रिलेशन है? जल्दी जल्दी बता दो भैया, जल्दी से बता दो। जनवरी, नवंबर, भाई आगे की तरफ मत जाना, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ब्ला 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 ना। जनवरी से अगर नियरेस्ट देखा जाए तो नवंबर कैसे जाएगा? तो देखो नोटिस करो, अगर ये जनवरी है तो जनवरी के जस्ट पहले दिसंबर आएगा और दिसंबर के जस्ट पहले क्या आएगा? नवंबर। यानी जनवरी से देखा जाए तो दो पीछे जाने पे मुझे नवंबर मिल रहा, तो संडे से भी दो पीछे चले जाओ तो संडे से एक पीछे जाओगे तो सैटरडे आएगा, और सैटरडे से भी एक पीछे आओगे तो नो डाउट बच्चा लोग आंसर क्या आ जाएगा इसका? फ्राइडे। तो फ्राइडे हमारे ऑप्शन में है क्या? बिल्कुल मौजूद है, तो इसका आंसर आ जाएगा फ्राइडे। और यही लॉजिक यहाँ पर लेके चलना है, लेके ही तो चलना है। संडे से दो पीछे जाओगे फ्राइडे मिल जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। भाई ध्यान से सुन लो, फिर से ओपन चैलेंज है, ओपन चैलेंज है कि कौन इसमें सारे क्वेश्चन सही करता है। और आपकी लॉयल्टी आपके ऊपर है। आप सोचो एग्जाम में बैठे हो, ये क्वेश्चंस आपके सामने रैंडम आ गए, यहां पे क्या लॉजिक बताऊं, यहां क्या reasoning बताऊं, प्रेजेंस ऑफ माइंड का इस्तेमाल करना, क्योंकि बिना प्रेजेंस ऑफ माइंड के आपको चीजें नहीं बनेंगी। अच्छा बच्चों, आपको एक बात बताऊं मैं, डियर मेरे स्टूडेंट्स, एक बात बताऊं मैं, आपको पता है reasoning तो पढ़ रहे हो, दिमाग तो लगा रहे हो, फादर ऑफ reasoning कौन थे आपको पता है? एनी गेसेस? गूगल नहीं करना। फादर ऑफ reasoning कौन है मुझे बता दो, कमेंट करके बताओ भाई, फादर ऑफ reasoning कौन है? ठीक है, फादर ऑफ reasoning कौन है, ध्यान रखना। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे देंगे कमेंट करके, और याद रखना आपके आंसर ही बता देंगे कि आपने गूगल करा है कि नहीं करा है, क्योंकि इसका आंसर क्या होगा मैं आपको नेक्स्ट जो मेरा सेशन होगा उसमें बताऊंगा। ठीक है, तो father of reasoning guys much awaited for the, कह सकते हैं कि इसकी कहानी जो है या इसका आंसर जो है वो मेरे लिए मच अवेटेड रहेगा। मैं वेट करूंगा, इसका आंसर आप कमेंट में करेंगे, देखते हैं कितने लोग सही करते हैं। ठीक है, तो इसका क्वेश्चन का आंसर आ गया, क्योंकि जो वो व्यक्ति थे उनका नाम सबको पता है, उनका नाम सबको पता है, तो देखना यह है कि क्या आप सभी लोग उसका आंसर दे पाते हैं। मैं लेट्स सी, अच्छा एक काम करूंगा मैं, होमवर्क कह देना आप तो कमेंट में करो, अभी तो वीडियो देखा आपने यहां तक ना, कमेंट कर दो, वीडियो के लास्ट में मैं आपको उनका नाम बताता हूं। ठीक है, तो बिल्कुल पूरा वीडियो देखना आप लोग, लास्ट में उनका नाम बताता हूं मैं। चलो भाई, स्क्राइबल का रिलेशन अगर राइट से है तो स्टैमर का रिलेशन किससे होगा, जरा सोचो। स्क्राइबल का रिलेशन अगर लिखने से है, लेखन से है, तो स्टैमर का रिलेशन किससे होगा? मतलब स्क्रेबल मतलब क्या होता है भाई, यहां पर अगर बात करें तो इसका रिलेशन लिखने से क्या होगा भाई? जो लिखने में जो दिक्कतें आती हैं, समस्याएं आती हैं, उनको कहते हैं क्या? स्क्रैबल कहते हैं, जो कि लेखन से रिलेट करता है, लिखने से रिलेट करता है कि स्क्राइबल अगर लिखने वालों से, स्टैमर मतलब होता है हकलाना, स्टैमर मतलब क्या होता है? हकलाना, बोलने में हिचकिचाना या हकलाते नहीं बच्चे लोग यहाँ पे, तो स्टैमर उसको कहते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है इसका रिलेशन ये हकलाना जो है वो रिलेट किससे करेगा भाई? स्पीक से करेगा। स्पीक यानी बोलने से करेगा। बोलने में दिक्कत आने की जो बात होती है ना उसको हकलाना कहते हैं, स्टैमर कहते हैं। सेम सेम ऐसे लिखने में अगर जो दिक्कत आती है उसको स्क्राइबल कहते हैं। तो ये पूरी जो स्टोरी है, ये जो पूरी कहानी है वो किस पर बेस्ड है भाई? कुल मिला जुला के आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड पे, ठीक है ना। चलिए आंसर आएगा इसका option number first, speak. Got it. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, जरा सा उड़ाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, लगाते हैं लॉजिक और अपने नंबर को बटोर लेते हैं। भाई पिकॉक का रिलेशन अगर इंडिया से है भाई, अगर पिकॉक का रिलेशन इंडिया से है तो बताओ ना बियर का रिलेशन किससे है? आप जरा सोच लो भाई, अगर पिकॉक को इंडिया से रिलेट किया गया होगा तो क्यों किया गया होगा? Think about it, think about it, दिमाग लगाओ जरा, इस क्वेश्चन का दिमाग लगाओ, क्या आंसर होगा और मुझे आप आंसर अपना निकाल के बताओ। सर आपको पता होगा कि पिकॉक जो है भारत का एक राष्ट्रीय पक्षी है, नेशनल बर्ड कहते हैं। तो इसी तरह से बियर भी तो नेशनल एनिमल किसी देश का होगा भाई। वो नेशनल एनिमल या नेशनल बर्ड की बात हो रही है यहाँ पे, तो बियर किस देश का नेशनल एनिमल है आपको अगर ये नहीं पता होगा तो गड़बड़ हो जाएगी बात यहाँ पे। तो थोड़ा सा जीके से जुड़े रहो और आपको बहुत परेशान होने वाली बात नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन इसी से आएंगे। analogy एक बहुत बड़ा सेगमेंट है जिसमें लेटर भी है, नंबर भी है, जीके भी है, तो इन तीनों में से हो सकता है इक्का दुक्का क्वेश्चन इसके आ जाएं और I wish वो इक्का दुक्का क्वेश्चन भी आप आराम से बना लोगे। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रशिया, कि जो रशिया है ना, रशिया रूस की बात करें अगर, तो रशिया का नेशनल कह सकते हैं एनिमल कौन है? बियर है, भालू है। ओके गाइज, तो चलो ये चीज समझ में आ गई आपको। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अब इसमें क्या लॉजिक बताऊं, इसको मैं याद, आप याद कर लो, ज्यादा से ज्यादा यही कर सकते हैं हम लोग, लेकिन याद करना पड़ेगा। लो भाई यहाँ पे अगला क्वेश्चन उठाओ जरा सा। स्टैमरिंग का रिलेशन अगर स्पीच से है तो डेफनेस का रिलेशन किससे होगा भाई? स्टैमरिंग समझ रहे हो, स्टैमरिंग क्या होता है? डेफनेस, स्टैमरिंग तो स्पीच यानी वही बात है। ये देखो अगर आप पीछे मैं क्वेश्चन लेके चलता हूं आपको थोड़ा सा पीछे, तो कुछ हद तक आपको समझ में आ जाएगा। स्टैमर आ रहा, स्टैमर ही तो स्टैमरिंग है। स्टैमरिंग मतलब बोलने में हकलाने को कहते हैं, ये एक बीमारी है हकलाना, उसका रिलेशन अगर स्पीच से है तो सिमिलरली डेफनेस, डेफनेस का मतलब पता, डेफ का मतलब पता है ना आपको क्या होता है? बहरा। तो बहरापन अगर आता है, आदमी अगर बहरापन है तो उसका रिलेशन किससे होगा भाई? हियरिंग से होगा या कान से होगा? यहाँ पे हियरिंग से होगा भाई। इसमें अगर आदमी को सुनाई नहीं देगा तो हियरिंग में ही दिक्कत होगी ना उसको, कान में थोड़ी दिक्कत होगी। वो तो कह सकते हैं कि कान तो एक जरिया है, लेकिन असली प्रॉब्लम क्या है? सुनने की समस्या है ना भाई। तो हकलाना एक बोलने की समस्या है, तो ऐसे ही कह सकते हैं कि बहरापन जो है वो किसकी? हियरिंग की एक प्रॉब्लम है। तो इसका आंसर देखो, कई बच्चे ईयर लगा सकते हैं, नॉइज में भी जा सकते हैं, तो ये दोनों गलत हो जाएगा। इसका आंसर क्या लगेगा? Hearing is the right answer, ठीक है ना। चलो I wish अभी तक सारे क्वेश्चन ठीक ठाक जा रहे होंगे और I wish सब लोग सही सही बना भी रहे होंगे। लो भाई, स्प्रिंग का रिलेशन अगर समर से है, स्प्रिंग सीजन समर सीजन सुना होगा आप लोगों ने, तो ऐसे ही बताओ कौन सा इक्वेशन सही जा रहा है। मैं देखना चाहूंगा क्या इसका आंसर आप सही देते हैं। गूगल नहीं करेगा कोई यहाँ पे, तो इतना पढ़े लिखे आप हो, इतनी जानकारियां तो आपको है और इस जानकारियों के थ्रू आप आराम से आंसर निकाल सकते हो, आराम से आंसर निकाल सकते हो कि स्प्रिंग का रिलेशन अगर समर से है तो Sunday Monday Tuesday Friday Thursday Wednesday Friday Monday, क्या लॉजिक लग रहा है भाई? तो आपको बता दें स्प्रिंग को हिंदी में कहते हैं बसंत ऋतु। आपने पता हो सरस्वती पूजा वगैरह अगर आपने सेलिब्रेट किया होगा जनवरी वनवरी के टाइम की, जनवरी फरवरी की बात करें, उसको बसंत ऋतु कहते हैं, स्प्रिंग सीजन कहते हैं। और स्प्रिंग के बाद ही तो गर्मी आती है भाई, गर्मी की छुट्टियां होती हैं ना, तो इसका मतलब ये बैक टू बैक यहाँ पे सीजन दिए गए। तो इस तरह से आंसर में बैक टू बैक डेज हमारा आंसर होगा। तो संडे के जस्ट बाद क्या दिख रहा, संडे के जस्ट बाद क्या दिख रहा बच्चों? तो मंडे दिख रहा है। तो बस ये मिल गया आंसर हमारा। ट्यूसडे के बाद फ्राइडे थोड़ी आता है, थर्सडे के बाद वेनसडे नहीं आता और फ्राइडे के बाद मंडे नहीं आता। तो आंसर इसका क्या आएगा? संडे देन मंडे। समझ में आई बात? चलो ये सब बड़े अच्छे क्वेश्चन है और लेवल जो है इससे ज़्यादा का नहीं होने वाला, इससे ज़्यादा का लेवल होगा भी नहीं। लव का रिलेशन अगर हेट से है, प्यार का रिलेशन अगर नफरत से है, तो प्राउड का रिलेशन किससे होगा भाई? प्राउड का रिलेशन हम्बल से तो नहीं हो सकता। चलो आपकी एक मदद मैंने कर दी, ये तीन तो कैंसिल कर दिया, पहला वाला कैंसिल किया। अब बताओ भाई second third fourth, second third fourth, बताओ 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 इसका आंसर क्या आएगा। तो यहाँ पे आप जाओगे थोड़ा बहुत यहाँ पे एंटोनिम्स की बात करें तो ऑपोजिट चल रहा है यहाँ पे, तो प्राउड का रिलेशन यहाँ पे देखा जाए तो कंसेट, कंसेटेड का मतलब ये तो बिल्कुल गलत होगा क्योंकि ये इसका क्या है, सिनोनिम्स है। प्राउड को ही यहाँ पे कंसेटेड कह सकते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। सॉरोफुल यानी दुखी, दुखी तो यहाँ से कोई बात कोई की जा नहीं रही है, इसका आंसर क्या होगा, मिजरेबल होगा। मिजरेबल मतलब क्या, अपेक्षा के अनुरूप, यानी जिस तरह से हमको प्राउड था आप पे, अब प्राउड नहीं, क्योंकि हमारे प्राउड के अनुरूप यानी कि उसके ऑपोजिट आप जा चुके हैं। मिसरेबल मतलब एक तरह से क्या होता है, प्राउडनेस से क्या जस्ट ऑपोजिट बात अगर बोली जाएगी तो उसको मिजरेबल कहते हैं, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, ठीक है। चलिए, हताश, उदास, ऐसे कुछ बोलते हैं ना इसको, प्राउड के ऑपोजिट में जा रहे हैं, मतलब बहुत ही गर्व था, अब गर्व उतना अपने आप पे नहीं है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाए बच्चा लोग, इसका आंसर क्या आएगा, ब्रश का रिलेशन अगर पेंट से है तो शॉवल क्या होगा यार, शॉवल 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 शॉवल। भाई अगर ब्रश से प्रॉपर हम पेंट वाला काम कर सकते हैं तो शॉवल से क्या कर सकते हैं, शॉवल से क्या कर सकते हैं भाई बताओ, शॉवल से क्या कर सकते हैं। कोल मतलब कोयला, ऑयल, वाटर, ब्रिक्स। भाई ऑयल तो हो नहीं सकता, वाटर और ब्रिक्स भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि शॉयल जो है इससे कह सकते हैं ना कि वो फावड़ा, कुदाल, जिससे चीज़ें उठाते हैं। आप नोटिस करा होगा आपने, आ, देखा भी होगा कि एक चीज़ होती है ना, एक, एक इंस्ट्रूमेंट होता है ऐसा, एक ऐसा कह सकते हैं कि होता है, इसको पकड़ के ऐसे कोयला उठाया और उठा के ऐसे फेंक देते हैं, है ना। वो जो कैसे कुदाल फावड़ा कहते हैं ना उसको, उसी को शॉवल कहते हैं। तो उससे क्या हम उठा सकते हैं, कोल उठा सकते हैं, ठीक है। आंसर इसका क्या आएगा भाई, कोल आ जाएगा, कोल। तो I wish आपका आंसर बिल्कुल सही होगा यहाँ पे, और बहुत ही अच्छे तरीके से आप यहाँ पे आंसर्स बना रहे हो और बिल्कुल सही सही जा रहा है भाई। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ये लो, अगर आई का रिलेशन मायोपिया से है तो टीथ का किससे होगा? टीथ का, ठीक है, पायरिया, कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, ट्रैकोमा और यहां पे आगे आपका सिज्मा। जरा देखो इसमें क्या आंसर हो जाएगा, पायरिया, कॉन्ट्रैक्ट, ट्रैकोमा और एसिज्मा, क्या आंसर होगा भाई? ये थोड़ा साइंस बैकग्राउंड वाले बहुत जल्दी से पकड़ लेंगे इसका आंसर, साइंस बैकग्राउंड वाले तो इसको देखते ही उड़ा देंगे भाई, आपको पता। चलो ट्राई करें इसको, क्या ट्राई करें क्या बच्चा लोग ट्राई करते हैं तो आपको बताता हूं मैं इसका आंसर क्या होगा भाई। आई का यानी आंखों का रिलेशन मायोपिया से है, क्यों? क्योंकि मायोपिया जो है वो कौन सी बीमारी है? आंखों से रिलेट करती हुई बीमारी, आंखों से रिलेट करती हुई मायोपिया बीमारी है। रेटिना की बात करें अगर तो सिमिलरली दांतों से रिलेट करती हुई बीमारी कौन सी होगी? पायरिया होगी बेटा। पायरिया जो होती है वो दांतों से ही रिलेट करती हुई बीमारी होती है। तो इसका आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, ठीक है। जो टीथ है, दांतों का रिलेशन किससे होगा? यहाँ पे बीमारी की बात करें तो पायरिया से। मेरे ख्याल से सभी लोग इस चीज को अग्री करेंगे। तो मेरे ख्याल से कहानी समझ में आ रही। देखो भाई, क्वेश्चन आपके सामने आते हैं जब, तो उनको आप प्रॉपर अच्छे तरीके से ही सॉल्व करते हैं और यहाँ पर आपको कोई दिमाग नहीं लगाना। अगर चीजें बनती हैं तो वेल वेल एंड गुड, नहीं बनी तो कोई परेशान नहीं होना, उसको स्किप करो, क्योंकि गलत करने से अच्छा सही करने पर बिलीव रखो, वो ज़्यादा सही है। और ध्यान रखना, मैं जहां तक मैं मानता हूं कि इतना परेशान करने वाले क्वेश्चंस आपको नहीं होंगे, बहुत हाई फाई ऐसे क्वेश्चन नहीं दे देगा जो आपसे नहीं बनेंगे। और अभी भी जो मैंने क्वेश्चन दिए बिल्कुल आपके स्टैंडर्ड के दिए, इसमें लेवल और भी हाई होता है लेकिन वो आपको नहीं पढ़ना। आपका जो स्टैंडर्ड होगा बस ठीक ठाक रहता है कि आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो चीज़ें बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन इस पूरे टॉपिक से मान के चलना कि पूरे टॉपिक से ऐसा नहीं कि यही यही पूछेगा, ज़्यादातर क्वेश्चन आपको पूछता है न्यूमेरिकल वाले और लेटर वाले, जो मैंने करवाया है तो आप उसको जरूर देखिएगा। थोड़ा बहुत क्वेश्चन इसके आ सकते हैं तो आप उसको भी बना लेंगे, ये मेरा वादा है, ठीक है ना। अब इसके बाद जो हमारा अगला सेशन होगा दैट वाज एग्जैक्टली क्या, डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, दिशा और दूरी का होगा, तो उसको आप जरूर देखिएगा। साथ ही साथ वो क्वेश्चन का आंसर रिवील करें भाई, तो उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फादर ऑफ reasoning जिन्हें कहते हैं उनका नाम है बीरबल। हाँ, वही बीरबल जो अकबर बीरबल की जो कहानी आप सुनते थे, उनमें जो बीरबल हैं उन्हीं को फादर ऑफ reasoning कहा जाता है। तो आई विश आपको सेशन मजा आया होगा। अगर आपने कुछ सीखा है, जाना है और मजा आया है तो सेशन को लाइक करो, जितना ज्यादा हो सके शेयर करो, प्लीज लाइक तो कर ही देना, ये आपसे हमारी एक रिक्वेस्ट है, क्योंकि आपके इस छोटे से एफर्ट से हमें बड़ी एनर्जी मिलती है, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में एक नए सेगमेंट के साथ, और इस फ्री एजुकेशन को पूरी तरह से एंजॉय कीजिए और कंफर्म सिलेक्शन का अपना एक सीट पक्की कर लीजिए। थैंक यू सो मच, मिलता हूं अगली क्लास में। टेक केयर एंड जय हिंद।